गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स हमने अपने पिछले वीडियो लेक्चर में वॉल्वॉक्स के कुछ बेसिक्स को स्टडी किया, जिसमें उसका कॉमन नेम, उसका टैक्सोनॉमिक पोजीशन, उसका क्लासिफिकेशन, उसका थैलस स्ट्रक्चर के बारे में स्टडी किया था। बच्चों, आज हम उसके एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन यानी अलैंगिक जनन के बारे में अध्ययन करेंगे। आइए हम वन बाय वन इन पॉइंट्स को स्टडी करते हैं कि वो किस प्रकार से एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन अर्थात अलैंगिक जनन को पूर्ण करता है। हम सबसे पहले अलैंगिक और लैंगिक जनन की बात करें, उससे पहले वॉल्वोक्स के बारे में जान लें आप बच्चों कि दोनों प्रकार से ये जनन प्रदर्शित करता है, अर्थात ये एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन अलैंगिक जनन भी करता है और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन यानी लैंगिक जनन भी करता है। डिपेंड करता है कि एनवायरमेंटल कंडीशंस अर्थात वातावरण की परिस्थितियां किस प्रकार की हैं, उसी पर इसके जनन का प्रकार निर्धारित यानी निर्भर होता है। यदि वातावरण की परिस्थितियां अनुकूल है, अर्थात जल पर्याप्त मात्रा में है, टेम्परेचर उतना अधिक नहीं है, प्रकाश की तीव्रता ठीक है, तो फिर ये अलैंगिक जनन को प्रिफर करता है। और जब जल सूखने लगता है जलाशयों में, वातावरण की परिस्थितियां विषम हो जाती हैं, प्रतिकूल हो जाती हैं, तब ये लैंगिक जनन अर्थात सेक्सुअल रिप्रोडक्शन को प्रिफर करने लगता है। तो जैसा मैंने आपको बताया, अलैंगिक जनन ये वातावरण की अनुकूल परिस्थितियों में प्रिफर करता है, अर्थात जब बसंत ऋतु हो या जो ग्रीष्म ऋतु है उसके प्रारंभ में ये हमेशा अलैंगिक जनन प्रिफर करता है। आप समझिए कि ये जो अप्रैल मई की जो गर्मियां स्टार्ट होने लगती हैं उससे पहले से तक ये अलैंगिक जनन करेगा, और वर्षा ऋतु का जब आगमन हो जाता है उसके बाद से लगाकर। जहां तक जनन में भाग लेने की बात है तो वॉल्वोक्स की जो कॉलोनी या सिनोबियम या समंडल जो होता है उसमें सदैव याद रखें आप कि जनन में उस कॉलोनी का समंडल का पश्च भाग अर्थात पोस्टीरियर पार्ट जो है वो ही भाग लेता है। उसकी जो कोशिकाएं होती हैं, जिनका यदि आपको याद हो तो मैंने पिछले लेक्चर में बताया था, जिनकी कोशिकाओं के हरित लवक के दृग बिंदु का आकार अपेक्षाकृत छोटा होता है, वे कोशिकाएं जनन में भाग लेती हैं। अर्थात हम कह सकते हैं कुल मिलाकर के कि जो वॉल्वोक्स का जो समंडल है उसका पश्चिम भाग यानी पोस्टीरियर पार्ट है वो जनन में भाग लेता है। अब सवाल ये आता है कि जो रिप्रोडक्टिव सेल्स होती हैं, यानी जो जनन में भाग लेने वाली जो कोशिकाएं होती हैं, वो किस प्रकार से अन्य कोशिकाओं से भिन्न दिखाई देती है। तो यहाँ हम इस पॉइंट के माध्यम से समझ सकते हैं कि ये जो जनन में भाग लेने वाली कोशिकाएं हैं वे लार्जर साइज की होती हैं, बड़े आकार की होती हैं। उनका जो न्यूक्लियस यानी केंद्रक होता है वो बहुत ही स्पष्ट और बड़ा होता है। उनका जो कोशिका द्रव्य साइटोप्लाज्म होता है वो भी बहुत घना, सघन और कणमय, कणिकामय होता है। उनके अंदर पायरिनोइड्स की संख्या भी अन्य कोशिकाओं के मुकाबले अधिक होती है और उनके अंदर सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि कशाभ का अभाव होता है, फ्लैजिला नहीं पाया जाता। तो ये पांच सात पॉइंट है जिनके आधार पर जनन कोशिका रिप्रोडक्टिव सेल अन्य कोशिकाओं से अपने आप को भिन्नता दिखाने लगती है। अब जब असेक्सुअल रिप्रोडक्शन या जो अलैंगिक जनन जब प्रारंभ हो जाता है तो जो कॉलोनी के जो पोस्टीरियर भाग की, पश्च भाग की जो कुछ कोशिकाएं होती हैं वो जननशील हो जाती हैं। वे अपने आकार को लगभग 10 गुना बड़ा कर लेती हैं अन्य कोशिकाओं की अपेक्षा। इतनी बड़ी हो जाती हैं कि वो लगभग गोलाकार हो जाती हैं। कशाभ यदि हैं भी तो वो उन्हें त्याग देती है। अब इन बड़े आकार की कशाभ विहीन कोशिकाओं को हम गोनिडिया कहते हैं, जिसका एक वचन गोनिडियम होता है। और इनके पास जो आई स्पॉट या दृक बिंदु है वो भी धीरे धीरे छोटा तो होता ही है, लेकिन धीरे धीरे बाद में यह आई स्पॉट भी नष्ट हो जाता है और पायरिनोइड्स जो हैं वो संख्या में बढ़ने लगते हैं क्योंकि उनके अंदर संग्रहित खाद्य पाया जाता है। तो ये बिगनिंग मानी जाती है, ये स्टार्ट पॉइंट माना जाता है अलैंगिक जनन का, जब उसके कॉलोनी के पश्च भाग की कोई भी एक अथवा अधिक कोशिकाएं अपने आप को गोनिडियम में या गोनिडिया में परिवर्तित कर लेती है by increasing their size of the cell, अपनी कोशिकाओं का आकार बढ़ा लेती हैं। जब वो बड़ी हो जाती है, गोनिडियम में कन्वर्ट हो जाती है, तो वो कोशिकाएं परिधि से हटकर सिनोबियम के मध्य भाग, जो खोखला भाग होता है, अंदर की तरफ धकेल दी जाती हैं, धकेल दी जाती हैं और, और उनके अंदर अब डिवीजन स्टार्ट हो जाता है। खाद्य की कमी होती नहीं क्योंकि पायरिनोइड्स उनके पास कई सारी संख्या में होते हैं। अब वे डिवीजन यानी विभाजन प्रारंभ करती हैं। पहला विभाजन सदैव लॉन्जिट्यूडिनल यानी अनुदैर्ध्य होता है समंडल के तल, तल की तुलना में, यानी समंडल के तल के मुकाबले वो पहला विभाजन अनुदैर्ध्य करते हैं, जिससे दो कोशिकाएं बन जाती हैं। जबकि जो सेकंड डिवीजन है वो भी होता तो अनुदैर्ध्य ही, लेकिन पहले विभाजन के लंबवत तल में होता है, राइट एंगल होता है, और जिसकी वजह से चार कोशिकाएं बन जाती हैं। जो थर्ड डिवीजन है वो भी लॉन्जिट्यूडिनल डिवीजन होता है, जिनकी वजह से चारों कोशिकाएं डिवाइड होकर के आठ सेल्स में, आठ कोशिकाओं में बदल जाती हैं। अब जो चार कोशिकाएं हैं वो सेंट्रल हो जाती हैं और चार कोशिकाएं वो आपकी पेरिफेरल यानी परिधीय कोशिकाएं हो जाती हैं। ये आठ कोशिकाएं जो है धीरे धीरे कर्व्ड प्लेट लाइक स्ट्रक्चर यानी कि वक्रित पट्टीनुमा रचना में परिवर्तित होने लग जाती है और अब उसको हम कहते हैं प्लेकिया अवस्था। तो बच्चों क्रम से देखें आप, पहले जो जनन में भाग लेने वाली कोशिका जो आकार में बड़ी हुई थी उसको गोनिडिया कहते हैं। गोनिडिया दो अथवा तीन विभाजन करके आठ कोशिकाएं बनाती हैं और आठ कोशिकाएं जो है अब plate like, curve plate like structure में बदल जाती है, जिसको प्लेकिया अवस्था कहते हैं। और अब प्लेकिया अवस्था की जो तमाम आठ कोशिकाएं हैं वे पुनः लॉन्जिट्यूडिनल या अनुदैर्ध्य विभाजन करते हुए सोलह कोशिकाएं बना लेती हैं, जो कि धीरे धीरे मध्य से खोखली भी होती हैं। अगले पॉइंट में हम देख पा रहे हैं बच्चों, उस अगले पॉइंट को देखें हम, उससे पहले मैं यहाँ पे आपको चित्र के माध्यम से बताऊं। ये देख रहे हैं आप, ये ये पूरे परिधि पर पाई जाने वाली सामान्य कोशिकाएं हैं, कश, दो दो कशाभ युक्त। ये सामान्य कोशिका दो कशाभ, ये सामान्य कोशिका कशाभ युक्त, ये अपने श्लेष्मा आवरण के अंदर पड़ी हुई। यहीं की एक कोशिका अपने आप का आपको आकार में इन कोशिकाओं से, सामान्य कोशिकाओं से लगभग दस गुना बड़ी होकर के और गोनिडियम में बदल जाती है। ये गोनिडियम अगली बार देख रहे हैं आप, एक सामान्य अनुदैर्ध्य विभाजन कर रही है समंडल के तल के लंबवत, तो दो कोशिकाएं बन गई। दो कोशिकाओं में फिर और विभाजन होता है तो चार कोशिकाएं बन गई और अनुदैर्ध्य विभाजन होकर के चार कोशिकाओं के बाद फिर और विभाजन होता है तो आप देख पा रहे हैं कि आठ कोशिकाएं बनती जा रही हैं। और इस प्रकार से विभाजन हो रहा है कि अंदर के बीच में यहाँ पर एक होलो कैविटी यानी एक खोखला स्थान भी बनता जा रहा है। ध्यान रहे बच्चों, जो चित्र के माध्यम से समझने की बात है वो बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि प्रत्येक कोशिका का जो नुकीला सिरा है, अग्रभाग जो है नुकीला, वो केंद्र की ओर होता है और जो चौड़ा भाग है वो बाहर की, पीछे की ओर होता है। ये चौड़ा भाग बाहर की ओर, चौड़ा भाग बाहर की ओर, जबकि आप देख पा रहे हैं प्रत्येक कोशिका का जो नुकीला भाग है वो केंद्र की ओर यानी खोखले सिरे की ओर होता है। अब इंपॉर्टेंट बात यह है कि जैसे ये वाली अवस्था देख रहे हैं आप, यहाँ कोई अभी छिद्र नहीं देख रहा है, आठ कोशिका अवस्था, ये प्लेकिया अवस्था कहलाती है। अब जो अगला पॉइंट था हमारा, यहां पर देख रहे हैं हम कि जो प्लेकिया अवस्था है उसके बाद उसमें धीरे धीरे इसी भाग की ओर, अग्रभाग की ओर ये एक छिद्र निर्मित हो गया। ये वाला जहां पर आप देख रहे हैं ये पॉइंटर जा रहा है मेरा रेड कलर का, ये एक छिद्र बन गया और इस छिद्र को हम बोलते हैं फियालोपोर।
तो इस फियालोपोर का निर्माण हो जाता है, इस छिद्र का निर्माण हो जाता है। और यहाँ कोशिकाएँ, अब ये फियालोपोर भी बन गया, छिद्र भी बन गया, और ये जो आठ या जो सोलह कोशिकाएँ बन चुकी हैं, ये और विभाजन करती जाती हैं। और विभाजन करते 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 ये एक अवस्था ऐसी आ जाती है कि इनकी कोशिकाओं की संख्या बहुत सारी हो जाती है। और अभी तक ये कोशिकाएँ याद रखें आप कि जो इनका अग्र नुकीला भाग है वो केंद्र की ओर होता है और जो चौड़ा भाग है वो भाग बाहर की ओर, परिधि की ओर होता है। इस प्रकार से और प्रत्येक कोशिका एक दूसरे से क्लोज कांटेक्ट में होती है, एक दूसरे से सटी हुई रहती हैं, नेकेड रहती हैं, कशाब नहीं होता है हमेशा। ये चीज इसकी ध्यान देने योग्य बात है। अब आती है बात आगे की ओर। ये जो आप पिछले डायग्राम में देख रहे थे, ये सोलह कोशिकीय अवस्था आ गई, ये फियालोपोर आ गया बच्चों, ये नामांकन में यहाँ किया किया हुआ ये फियालोपोर हो गया। सोलह से बढ़कर के कोशिकाओं की संख्या और बढ़ गई। याद रहे फिर कि ये कोशिकाएँ जो है नुकीले भाग से केंद्र की ओर होती है, ये ये खोखला भाग। अब आप देख रहे हैं अगली स्टेप, बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप, ये जो निचला वाला जो भाग था वहाँ से कोशिकाएँ इन्वर्ट होना स्टार्ट करती हैं, अर्थात उनमें इन्वर्जन होता है, उलटने लगती हैं। आप देख रहे हैं ये नीचे की ओर ऊपर जा रही हैं, ये ऊपर वाला फियालोपोर है जबकि ये नीचे से ऊपर जा रही हैं, और ऐसे जाते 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 एक समय आता है कि जो फियालोपोर ऊपर वाला था वो बदल के नीचे आ गया, ये देख रहे हैं आप यहाँ पर। और जो पूरी कॉलोनी थी वो क्या हो गई, इन्वर्ट हो गई, पूरी की पूरी कॉलोनी पलट गई, प्रतिलोमित हो गई और उल्टी हो गई। यानी अब इस डायग्राम से इसको तुलना करें आप, या इस डायग्राम से इसको तुलना करें, यहाँ फियालोपोर किस ओर था, बाहर की ओर था, सामान्य कोशिकाओं की ओर था, जबकि अब फियालोपोर इन्वर्जन होने के बाद, प्रतिलोमित होने के बाद नीचे की ओर एकत्रित हो गया है। और बाद में आप देख रहे हैं कि ये फियालोपोर बंद हो जाएगा। ऐसा करने से, इस इन्वर्जन होने से, प्रतिलोमित होने से क्या फायदा हुआ या क्या चेंज आया बच्चों? तो यहां देखिए आप, जब फियालोपोर ऊपर की तरफ था तब कोशिकाओं का जो नुकीला भाग केंद्रीय भाग, होलो भाग, खोखले भाग की तरफ था, जबकि पलटने के बाद प्रत्येक कोशिका का अग्रभाग, नुकीला भाग बाहर की ओर आ गया है, पेरिफेरी की ओर आ गया है। तो जैसा आप ये यहां पर स्पष्ट रूप से देख पा रहे हैं। अब the inversion of colony starts with the formation of a constriction oppose, uh, opposite to the phialophore. अब ये पॉइंट जो आप देख रहे हैं ये भी यही कह रहा है कि जो कोशिकाएँ हैं वो आपकी फियालोपोर प्रतिलोमन होने की वजह से जो फियालोपोर है उसकी स्थिति रिवर्ट हो जाती है, उल्टी हो जाती है, और धीरे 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 बाद में ये जो अग्र नुकीले भाग कोशिकाओं के बाहर चले जाते हैं। और जैसा कि हम इस अगले पॉइंट में देख रहे हैं कि यहाँ से आपका जो फियालोपोर है वो बंद हो जाता है, यहाँ चित्र में देख भी रहे हैं अपन। और जहाँ से फियालोपोर बंद होगा बच्चों, वो जगह anterior part of the colony कहलाएगा, यानी समंडल का अग्रभाग कहलाएगा। After inversion the cells develop cell wall. Inversion होने के बाद कोशिकाएं अपने चारों ओर कोशिका भित्ति बनाती हैं, कशाभ भी विकसित होने लगता है उनमें, और लास्ट में आई स्पॉट या द्रक बिंदु भी उत्पन्न हो जाते हैं। सारी की सारी सेल्स एक दूसरे से जब उनके बीच में जिलेटिनस शीथ बनने लग जाती है तो फिर वो एक दूसरे से पृथक भी होने लग जाती हैं। यद्यपि बाद में उनके बीच में जो सामान्य कोशिकाओं के समान जो कोशिका द्रव्य सेतु हैं, कनेक्शंस हैं, वो भी विकसित हो जाते हैं। यानी हम देखें कि ये जो रचना आपको दिख रही है, ये रचना धीरे धीरे एक यंग कॉलोनी, डॉटर कॉलोनी यानी पुत्री निवह का रूप धारण करने लगती है और प्रत्येक कोशिका अपने आप को एक क्लोज्ड म्यूसिलेजिनस चैम्बर के अंदर स्थापित कर लेती है। यही डॉटर कॉलोनी बाद में विकसित हो जाएगी। मैंने आपको जब थैलस की संरचना वाला लेक्चर बताया था तब आपको बताया था कि एक कॉलोनी के अंदर, सॉरी, एक वॉलवॉक्स की कॉलोनी के अंदर हमें कई सारी ऐसी डॉटर कॉलोनीज, आठ दस तक कई सारी डॉटर कॉलोनीज इस प्रकार से दिखाई देती हैं। प्रारंभिक अवस्था तक ये डॉटर कॉलोनीज अपनी पेरेंटल वॉलवॉक्स कॉलोनी के साथ जुड़ी रहती हैं। बाद में जाकर के ये आ, अपनी जो पैतृक कॉलोनी है यानी जो जनक कॉलोनी है, पेरेंट कॉलोनी है, उसको छोड़ के और जल में स्वतंत्र रूप से रिलीज हो जाती हैं, मुक्त हो जाती हैं और उसके बाद जो पेरेंट कॉलोनी है वो डिसइंटीग्रेट हो जाती है, अर्थात वो धीरे धीरे फिर नष्ट हो जाती है। यदि एक पेरेंट कॉलोनी के अंदर 10 से 12 डॉटर कॉलोनीज बन जाती है तो सभी डॉटर कॉलोनीज पेरेंट कॉलोनी में से निकल जाएंगी और फिर पेरेंट कॉलोनी जो है वो डिसइंटीग्रेट यानी कि धीरे धीरे नष्ट हो जाती है। कभी कभी ऐसा भी होता है कि आ, आ, जो जो नई कॉलोनीज हैं वो लास्ट तक भी पेरेंट कॉलोनी के साथ जुड़ी रहती हैं। इस प्रकार से हम देखते हैं कि वॉलवॉक्स में अलैंगिक जनन होने के पश्चात एक वॉलवॉक्स की कॉलोनी या समंडल से कई सारी पुत्री निवह या डॉटर कॉलोनी बन जाती हैं और ये डॉटर कॉलोनीज जल में फ्री रूप से, मुक्त रूप से तैरने लगती है और हम कहते हैं कि वॉलवॉक्स की संख्या में वृद्धि हो गई और हाँ, हम कहेंगे कि ये अलैंगिक जनन यहीं पर पूर्ण हो जाता है। मेरे हिसाब से ये टॉपिक भी इस चित्र के माध्यम से आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। यदि कोई प्रश्न है, कोई शंका है तो कृपया अपना शंका ग्रुप के अंदर आप लिख सकते हैं। Thank you so much.